Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना के बारह सौ उनहत्तर केस मिले, जबकि चौंतीस सौ तेईस हुए स्वस्थ, आठ की हुई मौत। Jharkhand में कोरोना के बारह सौ उनहत्तर नए केस मिले हैं, जो Ranchi से एक सौ निन्यानवे, पूर्वी सिंहभूम दो सौ चौबीस, बोकारो तिरपन, हजारीबाग चौबीस, धनबाद उनचालीस, रामगढ़ चौदह, पश्चिमी सिंहभूम चौवालीस, कोडरमा अट्ठाईस, पलामू पच्चीस, देवघर उन्नीस, गुमला नौ, गिरिडीह पाँच, खूंटी दो, सिमडेगा एक सौ बारह, लातेहार उनहत्तर, सरायकेला खरसावां बारह, गढ़वा चार, चतरा चौवन, लोहरदगा सात, गोड्डा बीस, dumka दो सौ पचासी, जामताड़ा तीन, साहिबगंज सोलह और पाकुड़ में दो मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में आठ मरीज की मौत हुई है। वहीं एक्टिव केस की संख्या उन्नीस हजार चार सौ उनहत्तर है। Jharkhand के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: Ranchi नवासी सौ नवासी, पूर्वी सिंहभूम बत्तीस सौ उनासी, बोकारो छः सौ इक्कीस, हजारीबाग आठ सौ सतहत्तर, धनबाद तीन सौ इक्यानवे, रामगढ़ तीन सौ छप्पन, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ तिरासी, कोडरमा दो सौ अस्सी, पलामू चार सौ चौरासी, देवघर तीन सौ संतावन, गुमला दो सौ उनहत्तर, गिरिडीह चौरानवे, खूंटी तीन सौ चौवालीस, सिमडेगा तीन सौ पच्चीस, लातेहार दो सौ अट्ठाईस, सरायकेला खरसावां चार सौ बहत्तर, गढ़वा एक सौ सैंतालीस, चतरा छः सौ छप्पन, लोहरदगा एक सौ इक्यानवे, गोड्डा तीन सौ इक्यासी, dumka पाँच सौ तीस, जामताड़ा बावन, साहेबगंज एक सौ पचास, पाकुड़ से बयासी मरीज एक्टिव हैं। Jharkhand के 24 जिलों में तिहत्तर पदों पर भर्ती। Jharkhand में नौकरी की तलाश कर रहे लोगों के लिए अच्छी खबर है। बता दें ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक Jharkhand के बोकारो, देवघर, धनबाद, Ranchi सहित 24 जिलों में तिहत्तर पदों पर भर्तियां होने वाली है। बता दें इसके लिए नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। Jharkhand सरकार के ग्रामीण विकास विभाग ने जेएसएलपीएस द्वारा district account officer, district accountant और ब्लॉक अकाउंटेंट ऑफिसर के तिहत्तर पदों पर भर्ती को लेकर आवेदन मांगे हैं। बता दें ग्रामीण विकास विभाग के इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता पदों के अनुसार स्नातक होनी चाहिए। वहीं आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार इच्छुक उम्मीदवार 3 फरवरी 2022 तक ऑनलाइन के द्वारा आवेदन कर सकते हैं। Jharkhand हाई कोर्ट ने जेपीएससी से मांगा जवाब। Jharkhand हाई कोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में सातवीं से दसवीं जेपीएससी संयुक्त सिविल सेवा परीक्षा की पीटी में आरक्षण मामले को लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई हुई। बता दें इस दौरान खंडपीठ ने जेपीएससी से पूछा कि आरक्षित वर्ग के 114 रिक्ति के विरुद्ध 15 गुना रिजल्ट क्यों नहीं दिया गया, इस बाबत शपथ पत्र दायर करे। इस मामले की अगली सुनवाई 25 जनवरी को होगी।
Jharkhand की बेटियां छोटी उम्र में ही अपने हुनर का मनवा रही लोहा। उपनिषद काल की विदुषी गार्गी की विद्वता हो या लक्ष्मीबाई का साहस, बता दे बेटियों ने हर समय गौरव दिखाया है। आज हमारी बेटियां आदम्य साहस, बुद्धि, कौशल और कर्मठता से परचम लहरा रही है। इन्हीं बेटियों के लिए हर वर्ष 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। बता दें इसका उद्देश्य है कि बेटियों को बेहतर अवसर देना और आज भी जो असमानता की भावना फैली है उसे दूर करने के लिए समाज को जागरूक करना। बता दें Jharkhand की बेटियां केवल टॉपर ही नहीं है बल्कि एडमिशन में भी बाजी मार रही है। बता दें All India Survey on Higher Education के अनुसार Jharkhand के 10 विश्वविद्यालय में सर्टिफिकेट कोर्स हो या पीएचडी की पढ़ाई, सबसे अधिक नामांकन बेटियों ने लिया है। पेट्रोल सब्सिडी योजना, Ranchi जिले में ज़्यादा से ज़्यादा पात्र लोगों को पेट्रोल सब्सिडी योजना का लाभ मिल सके, इसके लिए Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन प्रयासरत हैं। बता दें इसके लिए उन्होंने अधिकारियों को ज़्यादा से ज़्यादा एप्लीकेशन जनरेट करने का निर्देश दिया है। कई लोगों को ये भ्रम है कि दोपहिया वाहन होने पर राशन कार्ड से उनका नाम कट जाएगा, लेकिन हकीकत यह है कि चार पहिया वाहन के मालिक इस योजना के योग्य लाभुक नहीं हैं। बता दें दो पहिया वाहन चालक राशन कार्ड रहने पर इसका लाभ उठा सकते हैं। पेट्रोल सब्सिडी योजना को लेकर कुछ लोगों में ये भ्रम था। गणतंत्र दिवस परेड की full dress final rehearsal. Ranchi में इस बरस भी गणतंत्र दिवस का मुख्य समारोह मोराबादी मैदान में आयोजित किया जाएगा। बता दें समारोह में सरकार की ओर से गाइडलाइन जारी की गई है। कोरोना के प्रकोप को देखते हुए इस बार 60 वर्ष से अधिक उम्र के बुजुर्ग और 18 साल से कम उम्र के लोगों का समारोह में शामिल होने पर रोक है। इस बार समारोह में मात्र 3000 लोग ही शामिल हो सकेंगे। वहीं मौसम की खराबी को देखते हुए स्टेज के दोनों ओर वाटरप्रूफ पंडाल भी बनाया जाएगा। बता दें मुख्य समारोह के लिए 24 जनवरी यानी कि आज परेड की फुल ड्रेस फाइनल रिहर्सल की जा रही है। बारिश और कोहरे के कारण 11 विमान रद्द। राजस्थान में आई पश्चिमी विक्षोभ का असर राजधानी Ranchi में भी दिख रहा है। बता दें राजधानी में शनिवार रात से ही हल्की बारिश शुरू हो गई थी। रविवार को दिन भर आकाश में बादल छाए रहे, वहीं रुक रुक कर बारिश होती रही। दिन भर में करीब तीन मिलीमीटर से अधिक बारिश हुई। बता दें पश्चिमी विक्षोभ से Jharkhand के करीब करीब सभी जिले प्रभावित हुए हैं। सतगावां कोडरमा में सबसे अधिक करीब 22 मिलीमीटर के आसपास बारिश हुई। Jharkhand के तेरह जिलों में 50 प्रतिशत से कम टीकाकरण पर केंद्र चिंतित। पूरे देश में चिन्हित कम टीकाकरण वाले जिलों में Jharkhand के भी तेरह जिले शामिल हैं। बता दें केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने Jharkhand के स्वास्थ्य सचिव को टीकाकरण की स्थिति से संबंधित पत्र लिखा है। साथ ही इन जिलों में टीकाकरण के लक्ष्य को पूरा करने के लिए हर घर दस्तक अभियान में स्वयंसेवी संस्थाओं को भी शामिल करने का सुझाव दिया है। बता दें केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव की ओर से 20 जनवरी को लिखे गए पत्र में कहा गया है कि केंद्र सरकार ने 30 दिसंबर तक देश में 18 साल से अधिक उम्र के लोगों के टीकाकरण की स्थिति का जायजा लिया।
Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बेटियां और निजी में बेटे ज़्यादा। सरकारी स्कूलों में नामांकित विद्यार्थियों में से जहां छात्राओं की संख्या अधिक है, वहीं निजी स्कूलों में इसके विपरीत छात्रों की संख्या अधिक है। बता दें, केंद्र सरकार की रिपोर्ट के मुताबिक राज्य के सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से बारहवीं तक के कुल सैंतालीस लाख दस हजार पाँच सौ पच्चीस विद्यार्थी हैं, जिनमें चौबीस लाख संतावन हज़ार सात सौ बासठ छात्राएँ हैं और बाईस लाख बावन हज़ार सात सौ तिरसठ छात्र नामांकित हैं। वहीं सरकारी स्कूलों में छात्रों की तुलना में दो लाख चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे छात्राएं अधिक नामांकित हैं। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के पैरों पर गिरकर न्याय मांगने लगी महिला। मुख्यमंत्री जन औषधि केंद्र रिम्स कैंपस के उद्घाटन के दौरान एक महिला स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के पैरों पर गिरकर न्याय दिलाने की मांग करने लगी। बता दें, जिसके बाद स्वास्थ्य मंत्री ने मौके पर से ही गिरिडीह एसपी को फोन लगाकर त्वरित कार्रवाई का आदेश दिया। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री ने गिरिडीह एसपी से कहा कि एक घंटे के अंदर मामले की जांच कर बताए। Jharkhand केंद्रीय विश्वविद्यालय के डॉक्टर राजेश कुमार और नेहा नंदिनी को मिला बेस्ट रिसर्च पेपर अवार्ड। केंद्रीय विश्वविद्यालय में मीडिया विभाग के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर राजेश कुमार और शोधार्थी नेहा नंदिनी को बेस्ट रिसर्च पेपर अवार्ड से सम्मानित किया गया। बता दें, सीयूजे की नेहा नंदिनी मीडिया शिक्षा और राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर फिलहाल गुजरात के पंडित दीनदयाल एनर्जी यूनिवर्सिटी से मीडिया के क्षेत्र में पीएचडी कर रही है। वहीं डॉक्टर राजेश कुमार को इससे पूर्व 2016 में भी मीडिया शिक्षा कैटेगरी में बेस्ट रिसर्च पेपर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। लो विजिबिलिटी के कारण बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर सभी फ्लाइटें रीशेड्यूल। लो विजिबिलिटी और खराब मौसम के कारण Ranchi एयरपोर्ट से अब तक कोई भी विमान उड़ान नहीं भर सका है। बता दें, सुबह आठ बजे से दोपहर दो बजे तक उड़ान भरने वाले सभी विमान को रीशेड्यूल कर दिया गया। वहीं अढ़ाई बजे के बाद रीशेड्यूल हुए विमान अब अपने निर्धारित समय पर उड़ान भरेंगे। हालांकि एयरपोर्ट प्रबंधन विजिबिलिटी की स्थिति सामान्य होने पर ही फ्लाइट उड़ान भरने का अनुमति देगा। रिम्स में शुरू हुआ जन औषधि केंद्र। Ranchi रिम्स में सोमवार से सस्ती दवा की दुकान जन औषधि केंद्र का संचालन शुरू कर दिया गया है। बता दें, जन औषधि केंद्र में ऐसी सभी जेनरिक दवाई उपलब्ध कराई जाएगी जो ब्रांडेड की तुलना में काफ़ी सस्ती होती है। बता दें, इस दवाई दुकान में मरीजों को 24 घंटा सेवा दी जाएगी। तत्काल में 250 से अधिक तरह की दवाइयां मरीजों को उपलब्ध कराई जाएगी। उसका उद्घाटन स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने किया। बन्ना गुप्ता ने कहा कि मरीजों को इससे काफ़ी लाभ मिलेगा। विंध्या मेडिकल को रिम्स इमरजेंसी के सामने दवा दुकान खोलने की अनुमति दी गई है।
मुख्यमंत्री चौदह राइस मिलों का करेंगे शिलान्यास। झारखंड सरकार ने नई पहल की है। बता दें झारखंड के विभिन्न जिलों में चौदह राइस मिल्स का मुख्यमंत्री hemant Soren सोमवार को शिलान्यास करेंगे। बता दें झारखंड औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकार जियाडा ने रियायती दर पर राइस मिल खोलने के लिए निवेशकों को प्रोत्साहित किया है। सरकार की इस पहल से किसानों को काफ़ी फायदा होगा। बता दें गढ़वा, पलामू, लातेहार, पश्चिमी सिंहभूम, खूंटी, गुमला, सिमडेगा, धनबाद, बोकारो और गोड्डा में राइस मिल खुलेंगे। राइस मिल खुलने से झारखंड के किसान पहले से ज़्यादा धान बेच सकेंगे। वहीं इससे युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.